mulk Raj Anand की कहानी The Liar. यह कहानी उस समय की है जब देश पर ब्रिटिश सरकार का राज था। समाज में भेदभाव, ऊंच नीच, जाति पाति, छुआछूत का खासा प्रभाव था। लेकिन लाभू के साथ स्थिति अलग थी, जबकि लाभू एक निम्न जाति का व्यक्ति था। उसकी कहानियाँ समाज के सभी लोग सुनते थे और उसे गांव के बरगद के पेड़ के नीचे आसन भी दिया गया था, जहां पर बैठकर वह अपनी डींगे भरी बड़बोलेपन की शिकारी कहानियाँ सुनाया करता था और गांव वाले बड़े आनंद से उसे सुनते थे। लाभू कहानी का हीरो है, जिसे लेखक ने बॉर्न liar कहा है। मतलब जो झूठ इतनी अच्छी तरीके से बोलता है जैसे पैदाइशी झूठ बोलने वाला हो, क्योंकि लाभू कभी सच्ची घटनाओं में कुछ मनगढ़ंत काल्पनिक बातों को मिलाकर एक रोचक कहानी बना देता था और सुनने वाले भी उसे झूठी कहानियाँ मानकर भी बड़े आनंद से सुनते थे और कुछ लोग तो मानो उसके फ़ैन भी हो गए थे। अब हम लाभू से परिचय करते हैं कि लाभू एक बूढ़ा शिकारी था जो दुबला पतला ठिगना था और उसकी आंखें तेज थी। गांव के सूबेदार के परिवार से लाभू की रोजी रोटी चलती थी, मगर गांव में कोई अंग्रेज़ अफसर या व्यापारी आते तो लाभू उनकी चाकरी करने पहुंच जाता था। लाभू का फुर्तीला बदन और तेज आंखें उसे अच्छा शिकारी बनाती थी और उसकी कल्पना शक्ति से बनी कहानियाँ तो बहुत ही मज़ेदार होती थी। नरेटर बताते हैं कि उसकी रोचक कहानियों ने मुझे बहुत कुछ सिखा दिया था। बड़ी बड़ी डींगे मारने वाला लाभू बहुत अच्छी तरह से कहानी सुनाता था, जिससे अविश्वसनीय बातें भी सुनने में रोमांचक लगती थी। तो उसका एक अच्छे कहानी सुनाने वाला अर्थात स्टोरी टेलर का रूप भी सामने आता है और उसकी बहुत अच्छी कम्युनिकेशन स्किल थी, जिससे उसकी बातों को, झूठी बातों को भी लोग बड़े आनंद से सुनते थे। और तीसरा कि उसकी कल्पना शक्ति इतनी अच्छी थी कि वह अपनी कल्पना से नई नई कहानियाँ गढ़ लेता था। और समाज के निचले तबके का होने के बावजूद भी उसने अपनी कला से, अपने स्किल से समाज के सभी लोगों को बहुत अच्छी तरीके से जोड़ लिया था। तो हम देखते हैं कि लाभू ने अपनी परिस्थितियों को रुकावट नहीं बनने दिया, बल्कि उसका फ़ायदा इतनी अच्छी तरीके से उठाया। इस कहानी में लाभू अलग-अलग मनगढ़ंत कहानियाँ सुनाता है, जिसमें पहली कहानी में वह बताता है कि वह भेड़ को पकड़ने के लिए पहाड़ पर चढ़ा था। वहाँ उसने एक शैतान या एक भूत की आकृति देखी, जिसका आकार हाथी के जैसा विशालकाय था या हाथी जैसा ह्यूज था, जिसकी आंखें मुर्गी के अंडे जैसी बड़ी-बड़ी और सफ़ेद थी। दाढ़ी तो मौलवी शाहदीन के समान बड़ी थी, लेकिन उसमें हिना या मेहंदी से नहीं रंगा था, बल्कि नीली और काली दाढ़ी थी।
कान हाथी के माफिक बड़े बड़े थे, पर वह हाथी के माफिक कान फड़फड़ाता नहीं था। नाक अंग्रेज़ मेम जैसी थी। जबड़ा या जा जो था वह चौकोर स्क्वायर था, जिसमें संगमरमर के टाइल्स के जैसे दांत लगे थे। वे संगमरमर के टाइल्स जो मंदिर की हाथे में लगाए जाते हैं, उस आकृति के संगमरमर के टाइल्स के जैसे दांत थे। वह देवी पर्वत के शिखर पर जो बारह हजार कदम पर था, वहाँ था। और वह भूत सूबेदार को देखकर हंस रहा था। जैसे ही भूत प्रकट हुआ, पत्थर चट्टान आपस में टकराने लगी। हवा की साए साए सीटी जैसी आवाज़ आने लगी। गड़गड़ाहट के साथ पहाड़ में एक दरार पड़ गई। तभी वहाँ अंधेरा एक गहरा काला पैच दिखाई दिया, जो देखा तो हिमालयन शीप उरियल जैसा दिखाई दिया। तभी शैतान ने जोर से छींका और धरती में समा गया। सूबेदार तो यह सब देखकर डर गया, लेकिन मैं तो यह सब देखकर खुश हो रहा था कि भगवान ने मुझे यह सब दिखाया, इतना अच्छा दृश्य दिखाया। और वो कहता है कि बेटा, अगर भगवान ने चाहा तो तुम्हें भी यह दृश्य कभी दिखाऊंगा। तभी किसी ने चुटकी ली कि तुम यह सब सुना रहे हो, वह सब बकवास है, झूठ है, फेंक रहे हो, मैं भरोसा नहीं करता। यह सुनकर लाभू ने कहा, तो ठीक है, मैं लद्दाख जाने वाली कहानी सुनाता हूँ, जब मैं जॉली जॉन साहब के साथ शिकार पर गया था, जहाँ मैंने एक बहुत बड़ा और अनोखा सांप देखा था। तभी किसी ने फिर कहा कि तुम हमें बेवकूफ़ बनाते हो, ऐसा कुछ नहीं होता है। मैंने भी कहा, हाँ, मेरी माँ भी कहती है कि तुम्हारी कहानियों पर बिल्कुल विश्वास नहीं है। अब लाभू गुस्सा हो गया, जब मेरी कहानी पर विश्वास नहीं है तो क्यों आते हो सुनने? अब मैं कोई कहानी नहीं सुनाऊंगा, ना कुछ सिखाऊंगा, ना ही शिकार पर ले जाऊंगा। मैं भी बात नहीं करूंगा, कहकर मैं भी घर चला गया। लेकिन वह कहानी तो हमारे मनोरंजन के लिए सुनाता है, मैं सोचता रहा। इसके कुछ दिनों बाद लाभू कुलदीप सिंह के साथ हिमालय की तरफ से नेपाल शिकार पर चला गया। मुझे लाभू का यहाँ ना होना खलने लगा। गांव के सारे लोग, सूबेदार, उसके एम्प्लॉई और मेरे पिताजी भी लाभू का बहुत मजाक उड़ाया करते थे। वे कहते थे कि लाभू कोई अच्छा शिकारी नहीं है, वह बस घाट पर पानी पीते जानवरों का शिकार कर सकता है। हद से ज़्यादा किसी खरगोश का शिकार किया है उसने अब तक। मैं लाभू से जल्दी से मिलकर इन सब बातों का खुलासा करना चाहता था, उसके मुंह से सुनना चाहता था कि जो लोग सब कहते हैं वो सब क्या है, क्योंकि वह मुझे हमेशा झिड़कता रहता था। इसलिए मैं ये सारी बातें उसके मुंह से सुनना चाहता था कि क्या वो सचमुच एक मामूली सा शिकारी है।
मगर जब लाभू आया तो वह लंगड़ा रहा था और बीमार भी लग रहा था। उसकी हालत देखकर मैं सब कुछ पूछना भूल गया। अब वह बरगद के नीचे भी नहीं आता, शून्य में कहीं देखता रहता है, अपने से बातें करता रहता है। गांव वाले कहते हैं कि हम उसकी कहानियाँ सुनकर दुखी हो गए हैं, इसलिए वह खुद को ही कहानियाँ सुनाता रहता है, बड़बड़ाता रहता है। लेकिन मुझे उसकी बड़बोली शिकारी कहानियों से लगाव हो गया था। एक दिन हिम्मत जुटाकर मैं लाभू की झोपड़ी में गया तो वह खटिया पर लेटा था। मैंने उससे पूछा, लाभू क्या आप वापस आ गए? उसने कहा, हाँ, काफ़ी दिन हो गए। अब मैं टूट चुका हूँ, मैं पहले जैसा चल फिर नहीं सकता। लाभू हमारी पुरानी झड़प को भूल गया था। मैंने उससे पूछा, तुम क्या पहाड़ से गिर पड़े थे? उसने कहा, नहीं तो। मैंने पूछा, तो क्या हुआ था? तब उसने कहा, देखो बेटा, और अपनी एक भौं तिरछी करी और फिर वह शुरू हो गया। मैं सूबेदार के बेटे कुलदीप सिंह और उसके दोस्तों को हिमालय के रास्ते नेपाल शिकार के लिए ले गया था और कुछ अपनी जानकारी तथा वहाँ के कुछ लोगों से पूछ पूछ कर उन्हें अच्छे अच्छे शिकारी जगहों पर ले गया। मुझे यह तो नहीं मालूम कि वह फ़ौज में क्या करता था, पर उसे और उसके साथियों को बंदूक चलाना नहीं आता। सब के सब बेढंगे थे, इतने बेढंगे कि पास पास के जानवर तक नहीं शिकार कर पाए। करीब करीब 200 कारतूस इन लोगों ने बेकार किए होंगे। मुझे तो बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन वे मानते न थे। मैंने तो समझाया भी कि अपने दम पर शिकार करने में मज़ा आता है। मुझे इन पर दया आ गई। फिर मैंने अपनी बंदूक से इन्हें बारह शेर, पंद्रह चीते और बहुत सारे हिरण आखिरी सात दिनों में शिकार करके दिए। आठवें दिन हमने एक बहुत बड़ा दैत्य देखा जो भालू जैसा था, सिर बारहसिंगे जैसा, पैर बकरी के जैसे, दुम भैंसे जैसी थी और चमड़ी चमड़ी तो जैसे सिल्क की ओढ़नी थी, जो कि बूंदी की रानी सूबेदार दीप सिंह की बीवी को मिलने के लिए आई थी, तब ओढ़ कर आई थी। उसे देखकर सूबेदार के बेटे समेत सब घबरा गए कि शैतान आ गया। सब मिलकर उसे मार डालना चाह रहे थे, लेकिन मैं उसे बचाना चाहता था, क्योंकि मुझे शक था कि वह नेपाल की राजकुमारी है जिसे किसी जादूगर ने ऐसा बना दिया है। मैं उसे जीवित पकड़ना चाहता था, घर लाकर उसे अपनी दुल्हन बनाना चाहता था और जादुई मंत्रों से उसे वापस राजकुमारी बना देता। मैंने उसे कहा भी कि I loved हर, और वह थोड़ा शर्मा गई। लेकिन तभी सूबेदार का मूर्ख बेटा और उसके दोस्तों ने गोलियां चलाना शुरू कर दी। वह डर गई, वह डर कर भाग गई और हवा में मिल गई और हिमालय के बर्फीले पर्वतों में खो गई। मैं एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी पर भागते हुए उसे बुलाता रहा, लेकिन कुलदीप और साहिब नहीं माने, फायर करते ही रहे। तभी जादूगर ने मेरे ऊपर बर्फीला पहाड़ फेंक कर मुझे मारना चाहा। अपने को बचाने के लिए मैंने एक गर्म सांस छोड़ी जिससे वह बर्फ़ का पहाड़ करोड़ों टुकड़ों में बिखर गया, जैसे आकाश के तारे। तभी भूत ने जादुई अंदाज में ज़मीन पे लात मारी और मुझे जिंदा दफनाने के लिए कब्र खोद दी। तभी मैं उस दरार के दूसरी तरफ कूद गया और मैंने अपने आप को धरती के उस भाग में पाया जहाँ पर कोई नहीं मरता। फिर मैंने सोचा, अब तक तो जादूगर ने उस भालू को किसी गुफा में छुपा दिया होगा और मैंने भी उसका पीछा करना छोड़ दिया, क्योंकि उस सुंदरता के पीछे मौत छिपी थी। यह मुझे समझ में आ गया और मेरा घर भी तो हिमालय से एक छलांग दूर था। लाभू की यह कहानी पूरे होते ही मैंने तपाक से कहा कि जैसे ही आप पर्वत के दूसरी तरफ उतरे, आपका पैर मोच खा गया, है ना? लाभू ने बहुत ही मजाकिया अंदाज में, या जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई हो उस तरीके से, अपनी भौहें उचकाकर हंसते हुए कहा, क्या मैंने पहले भी तुम्हें यह कहानी सुनाई है? इस तरह The Liar कहानी की हिंदी समरी पूरी होती है और मुझे विश्वास है कि आप इसे समझ गए होंगे और परीक्षा में उत्तर लिखने के लिए आप बहुत अच्छे तरीके से अंग्रेज़ी में इसके उत्तर लिख सकते हैं। और अगर आप अधिक नोट्स चाहते हैं, अंग्रेज़ी में समरी चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखिए। हम सारे नोट्स तैयार करके लिंक आपको देंगे जिससे आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। और जल्दी ही थ्री सोल सर्चिंग स्टोरीज़ भी हम आपके लिए उपलब्ध कराएंगे।